फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि वो कौन टेन सिम्टम है जिससे आप पता कर सकते हैं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है या नहीं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है हाथों का ठंडा पड़ जाना और शुष्क हो जाना। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी में महिला में कई प्रकार के बदलाव आते हैं, जिनमें से कुछ में उन्हें परेशानी उठानी पड़ती है, जैसे मांसपेशियों में ऐंठन या दर्द रहना, उल्टी आना, मूड का बदलते रहना, हाथ पैरों का शुष्क हो जाना और ठंडा हो जाना। और अगर प्रेग्नेंट महिला के हाथ और पैर ठंडे और शुष्क हो तो उनमें से पुरानी छाल मतलब निकल रही हो, शुष्क टाइप का दिख रहा हो तो ड्राई टाइप का, तो ऐसा अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह एक बेबी बॉय होने का सिम्टम है। और जो सेकंड सिम्टम है फ्रेंड्स की त्वचा में जो बदलाव होता है वो उस, वो भी बेबी बॉय का सिम्टम है। फ्रेंड्स, हमारे बुज़ुर्ग ऐसा मानते हैं कि अगर त्वचा में परिवर्तन आ रहा है तो इससे लड़का या लड़की होने का पता चल सकता है, क्योंकि प्रेगनेंसी में महिला में हार्मोन्स बदलाव होते हैं। अगर प्रेग्नेंट महिला की त्वचा में निखार आने लगे या चमकदार हो जाए तो समझना चाहिए कि उसे लड़की होगी। दूसरी स्थिति में अगर महिला के चेहरे पर मुहासे, दाने के अलावा दाग जैसे लक्षण दिखाई दे तो समझ जाना चाहिए कि ये लड़के होने का लक्षण है। और जो फ्रेंड्स थर्ड है तो चटपटा खाने की इच्छा से भी हम पता लगा सकते हैं कि हमने बेबी बॉय कंसीव किया है कि बेबी गर्ल, क्योंकि फ्रेंड्स प्रेगनेंसी में अलग-अलग चीज़ों को खाने की इच्छा हो, होना एक आम बात है। इनमें किसी को खट्टा तो किसी को मीठा तो किसी को चटपटा भोजन करने की तीव्र इच्छा होती है। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी में प्रत्येक महिला की अलग-अलग इच्छाओं को मतलब कि अलग-अलग इच्छाएं हमें दर्शाती है कि बेबी बॉय सिम्टम है कि बेबी गर्ल सिम्टम है। और अगर महिला को प्रेगनेंसी के समय चटपटा और नमकीन चीज़ों को खाने की तीव्र इच्छा होती है तो ये संकेत एक बेबी बॉय होने का माना जाता है, जो कि मेरे साथ बिल्कुल सही हुआ था और मैंने कई लेडीज़ों के साथ देखा तो बिल्कुल सही हुआ था। और जो फ्रेंड्स फोर्थ है, पसलियों तक प्रेगनेंसी रेखा का पहुंचना। फ्रेंड्स, जैसे कि आप जो निग्रा लाइन होती है तो उस जो हमारे नाभि के नीचे से ऊपर तक होती है, तो अगर वो हमारी एकदम सीधी लाइन होती है तो ये बेबी बॉय होने का सिम्टम है। फ्रेंड्स, अगर महिलाओं में प्रेगनेंसी के समय पेट के नीचे कुछ गहरी रेखा दिखाई दे तो ऐसा माना जाता है कि ये रेखा ये निश्चित करती है कि गर्भ में एक लड़का है या लड़की। इस रेखा को लाइनिया निग्रा लाइन कहते हैं। अगर पेट के नीचे निग्रा दिखे या फिर वह रेखाएं टूटती हुई नजर आए तो इसका मतलब है कि वह महिला को लड़का हो सकता है। और फ्रेंड्स, अगर वो निग्रा लाइन आपके नाम नीचे नाभि के नीचे से एकदम सीधी आपके नाभि के ऊपर तक एकदम सीधी आ जाए तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है। फ्रेंड्स, इसके अलावा जो फाइव सिम्टम है, गर्भ में जो दिल की जो धड़कन है सामान्य से कम होना एक लड़के का होने का सिम्टम है। फ्रेंड्स, समान रूप से गर्भ में पल रहे बच्चे की सामान्य धड़कन 140 होती है, अर्थात बच्चे का दिल एक मिनट में 140 बार धड़कता है। अगर बच्चे के दिल की धड़कन 140 से कम होती है तो प्रेग्नेंट महिला को लड़का होने का संभावना फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। और फ्रेंड्स सिक्स है मन का बार बार बदलना, हो सकता है ये फ्रेंड्स की लड़के होने का सिम्टम है। और फ्रेंड्स, अगर प्रेगनेंसी में महिला का मन बार बार बदलता रहता है तो इसको लड़की हो, होने के संकेत माना जाता है। इसके अलावा यदि उस महिला का व्यवहार समान रहता है तो ये माना गया है कि उसके गर्भ में लड़का जन्म ले सकता है। इसका एक वैज्ञानिक तथ्य भी है कि जब महिलाओं का मूड बदलता है तो इसका कारण होता है कि फीमेल हार्मोन्स। इसकी कार, कारण ये संभव है कि जब मूड बार बार बदले तो इसका कारण ये हो सकता है कि गर्भ में एक लड़की हो। और फ्रेंड्स सेवन है कि शरीर के बालों का अधिक बढ़ना लड़के होने का लक्षण ये हो सकता है, क्योंकि जो कि मैंने कई लोगों के अंदर देखा। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी में हार्मोन्स बदलना एक बहुत ही मामूली बात है। उनमें से एक ही है शरीर में अनचाहे बालों का तेज़ी से बढ़ना। अगर प्रेग्नेंट महिला में अनचाहे बाल तेज़ी से बढ़ने लगते हैं तो इसको बेटे होने का संकेत माना जाता है। और फ्रेंड्स, अगर प्रेग्नेंट महिला के सिर के बाल ज़्यादा घने हो जाते हैं या हाथ पैर के बाल जो होते हैं तो वो अधिक दिखाई देने लगते हैं, तो ये भी एक लड़का होने का इशारा हो, होता है, एक सिम्टम होता है। और जो फ्रेंड्स एट सिम्टम है तो लड़के होने का बेकिंग सोडा से आप टेस्ट कर सकते हैं एट सिम्टम। फ्रेंड्स, आप मीठा सोडा या बेकिंग सोडा का नाम का प्रयोग कर के बच्चे के बारे में पता कर सकते हैं। इसके लिए प्रेग्नेंट महिला ने महिला को क्या करना है कि जो फर्स्ट यूरिन होती है उसे एक चम्मच बेकिंग सोडा में मिलाना चाहिए। अगर उस मिश्रण में झाग या बुलबुले आने लगे तो समझ लेना चाहिए कि लड़की होगी। अगर ऐसा ना हो, उसमें कोई परिवर्तन न हो तो लड़का होने की संभावना अधिक रहती है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, जो नाइन सिम्टम है तो वो है बेबी बम्प का आकार। फ्रेंड्स, ऐसा माना जाता है कि अगर किसी महिला का बेबी बम्प का साइज़ सामान्य से बड़ा हो और या गर्भवती महिला का पेट नीचे की ओर ज़्यादा झुका हुआ हो तो ये लड़का, लड़के होने का लक्षण हो सकता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि लड़के का वज़न लड़की के वज़न से ज़्यादा होता है। और फ्रेंड्स, यदि आपका पेट से बीच में अंडाकार का हो और नीचे की ओर झुका हो तो ये भी बेबी बॉय होने का सिम्टम होता है। और इसके अलावा जो फ्रेंड्स टेन सिम्टम है तो स्तन के आकार से भी आप पता कर सकते हैं कि बेबी बॉय होने वाला है या बेबी गर्ल होने वाली है। फ्रेंड्स, वैसे तो प्रेगनेंसी को धारण करने के बाद ही महिला के स्तनों में काफ़ी परिवर्तन आने लगता है। इसका एक कारण शरीर में हार्मोन्स में होने वाले बदलाव होते हैं। पैदा होने वाले बच्चे की आवश्यकताओं के लिए माँ के स्तनों का आकार बढ़ता है, जिसमें बच्चे के लिए दूध तैयार होता है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान दोनों स्तनों के आकार में अंतर होता है। अगर आपका दायां स्तन बाएं स्तन से बड़ा है और भारी है तो साथ में जो निप्पल का रंग है वो भी अधिक काला दिखाई दे रहा है, तो गर्भ में एक लड़के होने का आपको संकेत मिलता है। तो फ्रेंड्स, ये रही आज की वीडियो और ये मेरे मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से वीडियो थी और मैंने कई अपने फ्रेंडों में और अपने फैमिली में भी ये एक्सपीरियंस किया है। तो ये सारे, अगर इसमें से आपके तीन से चार सिम्टम भी आपके मैच करते हैं तो आप एक गेस कर सकते हैं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, ये वीडियो सिर्फ मैं एक इस इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा जेंडर प्रोडक्शन का कोई भी इरादा नहीं है। बस कई लोगों को जानने की उत्सुकता होती है या कई लोगों के पहले से बेटियां होती हैं तो उनको लगता है कि एक बेटा हो जाए, तो इस रीज़न से मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। Thank you friends.